यह चीज़ मिर्च के मुरोड़िया रोग को एक बार में सही कर देगी। मिर्च पर पत्ती खाने वाले कीड़े, मैलीबग, थ्रिप्स या माहू जैसी अन्य कोई भी बीमारी नहीं आएगी। तो वीडियो में जानेंगे यह क्या है और इसे हम कैसे बनाएं। पिछले वीडियोस में हमने आपकी हरी तीखी मिर्च और लहसुन की सहायता से एक घरेलू ऑर्गेनिक कीटनाशक बनाना बताया था, जो कि आपके काफ़ी काम आया था। इस वीडियो में हम एक और फ्री का कीटनाशक बनाना आपको बता रहे हैं नीम की सहायता से, और हम एक नहीं तीन चार तरीके आपको बताएंगे जो कि आपके फलदार, फूलदार या सब्जियों के पौधे हैं या आपके कोई भी हर्ब्स हैं, उन पर बीमारी नहीं आने देंगे। साथ ही साथ आपको इनके लिए अलग, अलग से कोई पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले आज की वीडियो का विचार, और आज की वीडियो का विचार है दोस्तों, बदला लेने के नहीं बदलाव लाने की सोच रखिए। कुछ ऐसा कीजिए, कुछ ऐसा बोलिए जिससे समाज में, देश में, परिवार में बेहतर बदलाव आ सके। तो सबसे पहले नीम एक प्राकृतिक कीटनाशक है और बड़े स्तर पर ऑर्गेनिक फार्मिंग में नीम का प्रयोग होता है। हम रोकेंगे दीम को। दीम जो कि बागवानी में बहुत ज़्यादा नुकसान करती है, ये आपके बगीचे में कभी आएगी ही नहीं। आपको करना यह है कि सबसे पहले नीम की पत्तियां लेनी है और उन्हें छाया में इस तरीके से सुखा लेना है। इसके बाद आप जब भी गमले में मिट्टी भरें या मिट्टी में पौधा लगाएं तो आपको करना यह है कि जैसे गमले में हम मिट्टी भर रहे हैं तो सबसे पहले कंकड़ रखिए, उसके बाद मिट्टी की एक लेयर बनाइए और जो हमने छाया में ये नीम की पत्तियां सुखाई हैं ना, इस तरीके से इन्हें बीच में डाल डाल कर आपको लेयर बना देनी है। और यही तरीका आप मिट्टी में गड्ढा खोदने के बाद जब पौधा लगाएं तो उस समय भी करना है, यानी कि आपको कुछ अलग से नहीं करना है। नीम की पत्तियां दीमक रोधी हैं और फिर आपके पौधे में कभी दीमक आएगी नहीं, आएगी तो वो नुकसान नहीं करेगी। अब मैं जो दूसरा आपको नीम का प्रयोग बताने वाला हूं, ये लॉन्ग टर्म का कीटनाशक है, लंबे समय तक आप इसे यूज़ कर पाएंगे। और ये जो फल पर कीड़े लगते हैं, तना छेदक या फल छेदक, जो भी आपकी सब्जियों को नुकसान पहुंचाते हैं, उनकी रोकथाम में काफ़ी काम आएगा। इसके लिए आपको लगभग 50 से 100 ग्राम जो है नीम की पत्तियां और 50-100 ग्राम नीम की ये लकड़ी जो कि मैं काट के डाल रहा हूँ, इस तरीके से आपको लेनी है। इसके बाद हम इन्हें कूट कर, मसल कर, मिक्सी में, ग्राइंडर में आप इसकी जो है चटनी बना लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद एक लीटर पानी लेना है और उसमें आपको जो है 50 एम एल दही, जिसे आप बटर मिल्क बोलते हैं, छाछ भी बोल सकते हैं या दही अलग हो दही भी ले सकते हैं, छाछ भी ले सकते हैं, वह डालना है। मैं जो नीम से कीटनाशक बना रहा हूँ ना, अब इसे हम फंगीसाइड भी बनाएंगे साथ ही साथ। तो आपको कहना यह है कि आपको अब एक तावे का लोटा लेना है। तावे का लोटा मिल जाए तो ठीक, नहीं मिले तो कॉपर का तार, तावे का तार जो कि हमारे इलेक्ट्रिक वाले वायर में आता है, उसे ले लीजिए और उसे निकाल कर इसी तरीके से आपको इस पानी में डाल लेना है। अब हमने जो नीम की पत्तियों से जो चटनी बनाई थी ना, उस चटनी को हमने जो एक लीटर पानी और जो 50 एम एल छाछ ली है, जिसमें हमने तावे का बर्तन या तावे का तार डाला हुआ है ना, उसमें इस चटनी को डाल देना है। और अब इसे हम रख देंगे सात दिन के लिए, कम से कम एक सप्ताह के लिए रख देंगे। उसके बाद आगे की प्रक्रिया शुरू होगी। इसी बीच में नीम का तीसरा प्रयोग आपको बताने जा रहा हूं, जो कि बस बनाइए और यूज कीजिए। सर्दियां चल रही हैं, अलाव तो सभी लगाते ही होंगे। आपको करना यह है कि नीम की ताज़ा पत्तियां इस तरीके से जलानी हैं, ठीक है। पत्तियां थोड़ी पुरानी होनी चाहिए। लकड़ी समेत आप इसे जलाकर थोड़ी देर ऐसे ही जलाते रहिए जितना आप जला सकें, और कोशिश कीजिए कि जो लकड़ी है वो भी इसी के साथ जल जाए। तो जब ये नीम की लकड़ी जल जाएगी तो उसके बाद बनेगी राख। जी हाँ, अब ये नीम की पत्ती और नीम की लकड़ी से बनी हुई राख है, इसे हम छान लेंगे बस। अब ये जो राख हो गई ना, ये भी आपके लिए ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का काम करेगी और ये काम आएगी हमारी जो पत्तीदार सब्जियां हैं, पालक है, मेथी है, बथुआ है, या और भी जो सब्जियां जिन पे पत्ती खाने वाले कीड़े लगते हैं, सेम है, इसकी फली पे जो माहू आती है। सुबह उठिए और जब ओस हो उस समय इस राख का छिड़काव आपको कर देना है। आपके फल सब्जियों पर जो पत्ती खाने वाले कीड़े हैं, माहू हैं, वो नहीं आएगी। हमारा एक अभी पेस्टिसाइड चल रहा था जो कि हम सात दिन से रखे हुए थे। सात दिन बाद इस तरीके से आपका नीम पेस्टिसाइड बनकर तैयार हो गया होगा। आपको इसमें से ये तावे वाला पात्र निकाल देना है। इसके बाद ये पेस्टिसाइड, ये ऑर्गेनिक कीटनाशक रेडी है यूज़ किए जाने के लिए। यूज़ करना इसे बहुत ही सरल है। देखिए, अगर आप ऑर्गेनिक कीटनाशक यूज़ कर रहे हैं तो इसकी मात्रा का विशेष ध्यान रखिए। फल सब्जियों में आपको इसकी प्योर मात्रा यूज़ करनी है, इसमें पानी आपको नहीं मिलाना है। बस इसे इस तरीके की लोहे की जो छलनी आती है, कोई पुरानी छलनी ले लीजिए, नई नहीं हो तो, और जो आपने नीम कीटनाशक बनाया है उसे छान लीजिए इस तरीके से।
ये लीजिए, अब ये कीटनाशक तैयार है। अगर आपके पौधे छोटे हैं तो 50 परसेंट ये कीटनाशक और 50 परसेंट पानी मिला लीजिए। और अगर पौधे बड़े हैं, उम्र दराज हैं, पाँच छः महीने पुरानी सब्जियां हैं, तो उन पर सीधा यूज़ कीजिए। और फिर देखिए जो ये मिर्च पर जो मुरोड़िया रोग है या तना छेदक फल छेदक कीड़े हैं वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।